नमस्कार, मैं हूं चंद्रभान सिंह भदौरिया और आप देख रहे हैं मेरा चैनल CB live. आज हम बात करेंगे आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी की। आप सभी जानते हैं कि 5 लाख से ज़्यादा एजेंट, 21 लाख से ज़्यादा निवेशक लगातार इसमें परेशान हो रहे हैं। भारत सरकार कोई नीतिगत निर्णय नहीं कर पा रही है और 10 से 12 हज़ार करोड़ रुपए के आसपास की राशि लोगों की इस पूरे स्कैम में फंसी हुई है। मामला हाईकोर्ट में भी लंबित है। सरकार अपने स्तर पर क्या सरकार का स्टैंड है अभी तक क्लियर नहीं कर पाई है। लोग सोशल मीडिया के जरिए, ट्विटर के जरिए लगातार अभियान चला रहे हैं। कई लोग ऐसे हैं जो प्रताड़ित होकर सुसाइड भी कर चुके हैं। बावजूद इसके सरकार बहुत ज़्यादा उत्साह नहीं दिखा रही है। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे एड्रेस देने के लिए मैंने वीडियो बनाया है जिसके ज़रिए तमाम जो निवेशक हैं या जो एजेंट हैं या जो कर्मचारी हैं जिनकी संख्या हज़ारों में है, वो इस पते पर अपना शिकायत आवेदन डालें। ये दो पते मैं आपको बता रहा हूँ, आपको स्क्रीन पे भी नज़र आएंगे, लेकिन मैं पहले बोल देता हूँ, उसके बाद आपको स्क्रीन पे ये पते नज़र आएंगे। आप इसके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इस पते पे आप अपने सारे डेटा लिखकर एक शिकायत ज़रूर डालें। और दो आपको मैं मोबाइल टेलीफोन नंबर दे रहा हूँ, ये दोनों नंबरों पे जितने भी निवेशक हैं वो परेशान कर दें भारत सरकार के जिम्मेदारों को, लगातार फ़ोन करें, हक के लिए परेशान करें, बेवजह परेशान न करें। तो सबसे पहले मैं आपको जो दे रहा हूँ नंबर ये है, ये जो नंबर है और ये जो एड्रेस है, यहाँ पर आपका शिकायत आवेदन पहुँचना ज़रूरी है। और ये आवेदन आप रजिस्टर्ड एडी से भेजिए ताकि आपके पास पावती आ सकेगी और अकाउंटेबल होगी, जिम्मेदार होगी भारत सरकार, जॉइंट सेक्रेटरी महोदय, कि वो ये नहीं कह सकते कि आपने उन तक शिकायत नहीं भिजवाई थी, आपने अपने उनके ज़रिए आपने हक नहीं मांगा था। तो पहला एड्रेस है, आप लिखिए श्रीमान joint secretary in bracket cooperative and central registrar. फिर से मैं बता देता हूँ, joint secretary in bracket cooperative and central registrar, room number 297D, 297D, कृषि मंत्रालय, ब्रैकेट में लिखिएगा कृषि भवन, नई दिल्ली। ये जॉइंट सेक्रेटरी और जो सेंट्रल रजिस्ट्रार हैं उनका पता है दिल्ली का। इन्हीं के हाथों में, इन्हीं के द्वारा फैसला किया जाना है और इन्हीं के ज़रिए आपकी राशि जारी होनी है। आप लगातार पत्र लिखिए, शिकायत कीजिए और इस पर इनको एक्शन लेनी पड़ेगी। लगातार कीजिएगा, अगर ये एक्शन नहीं लेते हैं तो आप आपके पास जो एक्नॉलेजमेंट पावती आएगी उसके आधार पे आप कोर्ट में मूव कर सकते हैं। आपका क्लेम स्ट्रांग बनेगा, इसलिए ज़रूर कीजिएगा। जो निवेशक हैं ख़ासतौर पर उनसे मैं अनुरोध कर रहा हूँ और एजेंट बंधुओं से भी अनुरोध है कि वो अपने निवेशकों से ये एप्लीकेशन करवाएं। और इनका पिन नंबर है 110001। एक फ़ोन नंबर भी है इस दफ्तर का, जो सेंट्रल रजिस्ट्रार का कार्यालय है। काफ़ी लोगों के पास है, लेकिन जिनके पास नहीं है वो इस नंबर पर लगातार फ़ोन करें। 011 पिन कोड नंबर है और 23381176। इसको मैं फिर से हिंदी में पढ़ देता हूँ। 011 पिन कोड नंबर है, 23381176। ये लैंडलाइन नंबर है सेंट्रल रजिस्ट्रार और joint secretary cooperative agriculture department के। इनको आप फ़ोन लगाइए और लगातार पूछिए कि क्या होगा। और दूसरा जो एड्रेस है वो भी आप नोट कर लीजिए। ये उप सचिव हैं, कृषि मंत्रालय अंतर्गत आते हैं, श्री संजय कुमार, उप सचिव, रूम नंबर 217 217, एड्रेस है 2 कोमा लगाइए, अनुसंधान भवन, रफ़ी मार्ग, नई दिल्ली। पिन कोड वही है 110001। इनकी ईमेल आईडी है sanjay sanjay@csir.res.in। ये स्क्रीन पे भी आपको काफ़ी देर तक डिस्प्ले होगा एड्रेस और ईमेल आईडी, आप उससे स्क्रीनशॉट बना लीजिएगा। और इनका फ़ोन नंबर है 011 23470217। हिंदी में बता रहा हूँ 011 23470217। ये दो अधिकारी जो है ये इनको इसलिए बैठाया गया है कि ये आप जनता की समस्याओं का निराकरण करेंगे जो कोऑपरेटिव से संबंधित होगी। आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी का रजिस्ट्रेशन यहीं पे हुआ था। यही समय समय पे उस सोसाइटी को पुरस्कृत भी करते रहे और पनिश भी करते रहे। और हाल में जो भी दिक्कतें हैं वो यहीं से, इसी दफ्तर से है। इसलिए सारे निवेशक जो देश भर में हैं, खासकर राजस्थान में ज़्यादा इसके निवेशक हैं, मध्य प्रदेश में है, यूपी में है, पंजाब में है, हरियाणा में है, कश्मीर में है, जम्मू में है, उन सबसे आग्रह है कि ये जो दोनों एड्रेस मैंने आपको दिए हैं यहाँ पर अपनी शिकायत ज़रूर भेजिएगा।
स्क्रीनशॉट आपको काफ़ी देर आप ले लीजिएगा, काफ़ी देर तक हम डिस्प्ले करेंगे, मेरी वॉइस चलती रहेगी लेकिन आपको स्क्रीन पे ये दोनों के एड्रेस दिखेंगे। आप स्क्रीनशॉट लीजिएगा और उसके आधार पर फिर आप एप्लीकेशन को तुरंत फाइल कीजिएगा। देखिए, मसला इतनी आसानी से हल नहीं होगा क्योंकि सवाल नीयत का है। अगर जनता को परेशान करने की नीयत नहीं होती भारत सरकार की, कृषि मंत्रालय की, तो अभी तक फैसला हो जाता और आपके खातों में आपका पैसा, आपकी मेहनत का पैसा आ जाता। लेकिन शायद नीयत में कहीं ना कहीं खोट है। लेकिन अगर आप जागरूक रहे, आप लगातार इनको हिलाते रहे, तो नीयत को बदला जा सकता है। उसी का प्रयास कीजिए। ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगला अपडेट जो न्यायालयीन प्रोसेस का है आदर्श क्रेडिट सोसाइटी का, कि क्या लीगल स्टेटस है, उसको लेकर जल्दी ही आपके बीच में आऊँगा। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें और अपने साथियों से भी इसे सब्सक्राइब करने और बेल आइकन दबाने का बोलें, ताकि हमारे आदर्श को लेकर जो वीडियो हैं वो आप तक आसानी से पहुंच सकें।